कि बार बार सब मित्रों ने खा कि किसान गरीब भूका विरोजगार इसी बाते आई यह शब्द गूजते हैं इको करते हैं हमको अपने पर शर्म आती है दुर्भागी मेरा कि मैं पत्रकार हूं तो राजनेताओं को देखा भी अंतरंगता से कैसे कैसे जैसे आदमी अल्टो नहीं खरीच सकता इस्कूटर मोटरज़्य कर नहीं ले सकता भारत का हम आदमी बैसे आप लोग जहाज में चल रहे हो दो हैं ज्यान बांट रहे हो के लिए रात पर जग रहे है हमने आप लोगों के घरों में कपलेट देखे पूछो यह कटोरी कहां से आई बोले इटली से आई बोले यह यह बोले पेरिस से आया गिलास गरीब के लिए रो रहे हो यह तमाशा नहीं किया करो भाई, इतना तो मत किया करो, लोग सुनते होंगे टीवी पर तो क्या कहते होंगे, जहर खाने का मन करता होगा गरीब आदमी का, उसके गरीबी के साथ मजाक मत करिए, आप रोट्री नहीं दे सकते, तो शांत तो रहिए, काजू बदाम खाने के बा नहीं देखी क्या, आप लोगों ने जितनी नहीं देखोगे, रागवेंदर ने, कपिष ने, आनंद ने, उतनी मैं ने देखी हो, विक्रम राव साब ने देखी हो, आपके नेताओं किया शादियां, पैसा आईसे बहते देखा, कानपूर में तो गंगा में भी उतना जोर नहीं है, यह गंगोत्री गंगा समझो, ऐसे पैसा बहते देखा, एक नेता किया शादी हुई थी परिवार में, जहाज ऐसे उड़ा, और बात कर रहे हैं कि जी चार्सो करोन कारीडोर में लग दिया, देश भूका, घजब बात, जहाज ऐसे उड़े, जैसे विक्रम टेम् चलते हैं, चमन गंज से, कानपुर में, उस फ्रीक्वेंसी में जहाज उड़े, विक्रम राव साब ने कहा दिया, मुझे पान खाना, बोले, जहाज ले जब पान खाके, कपिर शिवास्त्रम ने दो मिनिट बाद बोला, हम बोले, हमको भी खाना, बोले, इंदिये दूसरे कर रोटी नहीं तो क्या हुआ, आज कल दिल्ली में है, जी रहे भैसिये मुता, और कहले, गरीब का मसला है, गरीबी दूर नहीं कर रहे, तो ये क्यों बना रहे, जब बात करते हो सब लोग यार, कहीं तो कुछ रखो बाबू, मैंने गवारा जीस सिंग से पूछा था, रह पूलने का, आज सर भी नहीं तो नेट पे मिल जाती है, पेंशन तो, तो मैंने का, आपका खर्चा जो मुझे ओवराल दिख रहा है, यही दिन भर में 2-3 लाग का है, गरीब के लिए सब हो, अब दूसरी बात आती है, इस देश में हमको गुलाम बनाने के लिए जिन स्था स्थानों को तोड़ा गया, कि हमारी आत्मा पर भी नियंतन हो जाए, उन स्थानों का पुनुरुद्धार नहीं होगा, तो किस जखागा पुनुरुद्धार होगा, आपकी कोथी में पैसा लगे तो जाए, और भाबा विशुनात के करिदोर बने तो ना जाए, जितना पै जोर में लगा है कुल, राव साप बेला तो नहीं जाना, साउसो एसी लगे, साउसो एसी, इंद्र की सभा लगती है, अरे पशु पक्षी भी विदेशी है, धाई लाग का तोता उसको मकाउ बोलते, क्या बोलते पकाउ, हाँ, एक नेता थे, बोले ये पकाउ लाए, मकाउ बोले, मैंने कितने के लाए, बोले भाईया धाई लाग का लाए, वोगी कह रहे रहे, मैं गरीब के लिए रात भर जगता हूं, मैंने क्या हब मकाउ कोग खेलाते हैं, गरीब के लिए रहो, आट benefit के लिए रो रहे हूं, आपके कमाई का कोई साधन नही, और आपको अपक् लिखा समास्ते वा ऑफर्चुनर में चल ले उ जमा जम, चार गारी आगे फ चार पीछे, जूता भी साल रहे हूं मोज़ा इनाई। नहीं नहीं है जो नहीं पहन पा रहे है है वो दुख में मरे जा रहे हैं, करें कि है ईश्वर ऐसे दिन हमारे कम आए कि मैं भी सफेज यूता पहन पाऊं और दस अंगूठी दसों उंगलियों में अब बक्री बांधने वाली उतनी मोटी चेन गले में कोई करा राष्टबाद लाएंगे कोई करा जी समाथ बाद लाएंगे कोई करा जी कांगरिस लाएंगे क्या और 200 ग्राम की चेन डाले गले में कि आप लोग सवाल उठाएंगे काशी भी शुनात पर ना भाई साब आई आइसा मत करें आध्यात्मिक को छोड़ भी दें हाला कि आध्यात्मिक मान का कोई मूल्य नहीं होता इस शिखों ने कभी ये सवाल नहीं उठाया कि गोर्ड़न टेंपिल का कोई आर्थिक मूल्य क्या है बेटिकन सिटी में पोप की सत्ता क्यों चलती ही सवाल इसाही नहीं उठाते मक्का और मदीना पर सवाल नहीं उठता काशी विशुनात पर सवाल उठाने की हिमाकत कैसे हो सकती है जब प्राजनीती नहीं थी जब पार्टियां नहीं थी जब नेता नहीं थे तब इस देश को किसने एक रखा मेरे मित्र हम लोग तो बाद में आए हैं नेतागिरी करने के लिए हजारों साल की गुलामी के बाद भी अगर तुलसी चवरा बचा रहा उसमें दीपक बाती होती रही अगर संतिनाइन की कथा बची रही अगर बजंग वली का मंदिर बना रहा अगर राम्तीता विवहा हो कि यादे बनी रही हमारे जहन में तो यही मठ मंदिर थे जिनोंने भारत की आत्मा को जीनित रखा सबसक कोई राओ शक आए हूड आए मुगल आए कहा कहा कि अलबन बलबन समा आ गए क्या कर लिए काल के गाल में समा गए कि ये बल हम जिन्दा रहे कुछ बात है कि हस्ती मिठती नहीं हमारी इसलिए मैं सबसे कहूंगा स्वागत कीजिए बाबा विशुनात के इस कॉरिडोर का इस संकुल का ये भारत की आत्मा का शंखनाद है इसको सुनिए और नेतिक्ता की बात हम तब कर पाएंगे जब हमारा जीवन गांधी सा हो जाए लोहिया सा हो जाए दीन दयाल सा हो जाए जैप्रकाश सा हो जाए तो नेतिक्ता की बात अच्छी लगे हमारे पीछे पांच-पांच करोन की दो-दो करोन की लोहियां दिली की सड़कों पर डीटीसी की बस से चलते थे ये समाज बात था आप लोग किस बस से चलते हैं पता है ना नो या चलते づे इस लिए संक्या करें हम लोहिया द्याल या प्रकाष नहीं हो तक तो उतनी बात न ला करें देश के मं के साथ चलिए देश के मिजाज के साथ चलिए, देश के सरोकार के साथ चलिए, ये देश बिना परम शक्ति के नहीं रह सकता, उसको प्रतीक चाहिए, उसको आराध्य चाहिए, लोग अपने बाप के उसमें नहीं जाते, बाप गाउं रहें तो लड़का नहीं जाता, सालों साल, इन में कु कहा था कि 5000 साल से ज्यादा हो गए नासा कहता है कृष्ण को इस अवतरित हुए उनका जो है एक्जिस्टेंस इस वक्त रहा होगा कि बोले 5000 साल से आज तक जिस आदमी का जनम दिन मन रहा है वो आदमी कितना बुलंद होगा खुदी सोचले भगवान ना मानो तोगी कि आदमी बाप का जनम नहीं मना रहा बाबा का याद नहीं लो छोटी शक्ति हैं एक भारत के ही प्राण शक्ती है उन्य यह अब रुद्ध्त नहीं हो सकती मुगल नहीं कर पाएछ सक्क नहीं कर पाए हूशल नहीं कर पाए तो बाकि जीन होजा या अ रन्ने बादू